रहतक की पेटी देश का वोराव शेफाली बर्मास का आज अपने निवास्तान रहतक में पहुँचने पर लोगों ने दुहुंदाम से स्वागत किया जी हैं आपको बताने अटर 19 विमेंस वाल्ड कप की विजेता तीम इंडिया की कप्तान शेफाली बर्मास तीन महाँ बाद अपने निवास्तान रहतक में पहुँची जिस मौके पर स्वाण निकार संग्वा उनकी परिजनों समयत हजारों की संक्या में लोगों ने उनका जो बहुत पुश है कि लड़कों के लिए से पहला वल्ल कप है और बहुत पुश ही उस दिन और आप पुरे परिवार को देख लो इनको भुश हुए थी सबको और इनकी दुआउसे और इनकी ब्लैसिंग से मैं आज नहां तक पूची हूँ और बहुत पुश हुए जब आम जीते और आप सबको पता है पर्स में नहीं बोल सकती मैं बड़ होती हुए अचा एक कप्तान के लिए कितनी बड़ी चोहती थी ज्यादा बड़ी नहीं थे अगर आपकी मेंटली के उपर आप ज्यादे कप्तान को अपनी मेंटल पे चटाओंगे तो उतनी मुश्किल है औ एक दूसरे बिलीव करा हम सबने एक दूसरे फ्लेयर पे और फिर बस खेलते रहे और जीत गया है अचा कई मैसेज में आप जिस तरह से जो आपका औरिजनल परफर्मेंस है वर्ल्ड कप में कई मैसेज में वो देखने को नहीं मिला क्या स्ट्रेस था कफतानी का स्ट्रेस आज इस तरह से आपने अब खेला है उसके बाद क्या लगता है कि लड़कियों के लिए क्रिकेट का कितना अच्छा बशुश है को इस डव्ल्ड के लिए सब बहुत सालों से वेट कर दे थे और अब यह स्टार्ट हो गया है और मैं भी आईपेल से ही उठी थी और यह डोम क्या लगता है आईपेल में जो आपकी बोली हुई थी क्या और ज्यादा हो सकती थी जितना मितलता उसमें सैटिस्फाय रहना थी और जिस तरह से प्लेयर निकल के आए हैं तो कितना लगता है आपको भारत की टीम मुमें की कितनी और मजबूत बनेगी इन में से कितने खिल दान के क्या परतिकर अब बहुत बड़ी बात है मुवमें को आजकल उतना बढ़ावा मिल रहा है और जैसकी मैंने पहले भी बोल रखा है कि हम अच्छा करेंगे तब बढ़ावा और मिलेगा तो हम बस यह सोचीए कि अच्छा करते रहे और बढ़ावा मिल रहा है उसके ल कौन सी है इपेल में मुझे मुंबई अच्छ लगती है और प्लेयर कौन सा अच्छा लगता है लिविंग स्टोन कल जिस तरह से रितुराज गाइगवार ने बेटिंग की है काफी तारीफ हो रही थी उनकी बहुत अच्छा खेले वह तो क्या लगता है आपको अच्छा खेल अगे सफलता मिलती नहीं है अच्छा आपको कौन सा नाम अच्छा रखता है अपने पर कौन सा फिट बैट देखो मैं शेफालीबर हो हूँ आपको किसी साथ जोड़ना है जोड़ सकते हो सचिन तेंदुल करने भी उनको अगे बड़े आज तक और आज में की बैटिंग देखते हैं आज कल उन जैसे शोर्स मैंने आज तक किसी प्लेयर के नहीं देखते हैं एक राजस्थान में एक नड़की का एक वीडियो वायरन हुआ था क्रिकिट खेलते हुए रेत में सचि प्रदीबाएं कैसे निकलते हैं बहुत अच्छी बात है अगर वही है आप मेहनत करते रहो और सफलता अपने आप बिलेगी और जो भी लड़किया है और देखो स्टार सो छूटके हैं जैसे कि मैंने आपको बोला लग बस में उनको यहीं बोलूँग अपने बिलीव रख प्रदीब में भी अपने रौतर की एक लड़की थी बहुत ही निमन दर्जे से और बहुत गरीब परिवार से हैं जो भी निच्छे उससे आई हूं और मुझे पता है किसी सफलता मिलती है उससे क्योंकि हम उतने सचाई से काम करते हैं जितने हम नीचे परिवार से आते हैं अच्छा आप इनी गलियों से खेल के आप सार्टिंग की थी आज इनी गलियों में दुबारा हैं तो नए बच्छों की लिए क्या करना चाहिए का सबको बहुत अच्छा लगा देखके और मैं यह कहना चाहूंगी जिस भी जिस भी आप मुकाम पर पोच्छना चाह रहे है अपने आप एक बिलीव रखे और बस खुष रहे अपने अपसे खुष रहे और बस मैनत करते से रहे हैं स्कोर भी मिलती है जिस तरह से बोली लगती है प्लेयर जिस तरह से वंचित रह जाते हैं उसको अपना वहिश्य सवारने में काफी मदद मिलती है उसकी बारे में बिल्कुल देखो जैसे कि मुझे भी मिला मैं अपने और शुधार लाँगी वह चाहिए फाइनेशल हो पहुंची है तो क्या कहेंगे पहली प्रतिक्रिया क्या होगी है बहुत अच्छा बहुत खुशी मैं दो रही है कि वह तीन मंत बाद रोतक आई है और पूरे देश का नाम रोशन करके आई है जो पहला वी शुव कप लेके आई हैंडर नाइटीन का तो बहुत-बहुत मु यह चलता है देखो सब्सक्रेखल छी पारी खेल है है काफ़ी अच्छा अठीम बने वहहां तो अपना गियम बना बना के चलना परिवार निक colonial सफ़लobraद यो और लड़किया तो उनके लिए बहुत-च्वित-पर बहुत-च्वत-चार सोब होता है तो अच्छा होता है अब क्या चाहेंगे अपने बेटी के लिए पैस्ट ओफला कैसे यह अपना लगे रह और टीन के लिए जाधा मैचे जीता हूँ देश के लिए जाधा मैच जीता हूँ वजी बहुत करूब मेरा नम परवीन है, मैं शेफाली की मुम्मी मैं पेटी तीनों के बाद आई हम सभी खुश है इसको देखके अभी देश का नाम रोसन किया है आपकी बेटी ने इंडिया की टीम में विखेली आपकी और वर्ल्ड कुप जो जिस तरह नाइटिन का दिला है तो कैसी खुशी आपके बहुत खुशी है बेटियों को क्या कहना चाहेंगी और भी जिस तरह सफाली है मैं यही कहूंगी देश की बेटियों को ओल्दबस अच्छा खाने के अगर बात करें तो क्या पसंद से फाली है अच्छा अभी यहां पर आई है तो कि लड़कों के साथ भी बेटी खेली है लड़का बन करके अब कितना बद्लाओं आप देखते हैं नहीं बद्लाओं नहीं है उसके अंदर जैसे जैसे रशी है अभी तो वह आई है आने के बाद देखते हैं क्या कब माता पुलती है आगे किस तरह से खेलेगी अच्छा खेलेगी